गाइस, क्या आप एक न्यू Instagram ID बनाना चाहते हैं? तो आज की इस वीडियो में आपका दोस्त कपिल आपको बताऊं कैसे आप एक, आप एक न्यू Instagram ID 2025 में कैसे बना सकते हो। तो गाइस, अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन दबा लो, जिससे आने वाली कोई वीडियो आपसे मिस ना हो। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको यहाँ पर इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है। मैंने इंस्टाग्राम को यहाँ पर ओपन करके रखा हुआ है। यहाँ पे देखो, आपको जब भी कोई एक न्यू आईडी बनाएंगे तो कुछ इस टाइप से आपके पास इंटरफेस सामने आने वाला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे हमारे सामने कोई भी आईडी लॉगिन नहीं है। जब भी एक न्यू आईडी आप बनाएंगे तो कुछ इसी टाइप से आपके सामने एक ऑप्शन दिखाई देने वाला है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, या फिर आप लॉगिन कर सकते हैं, या फिर आप फॉरगेट कर सकते हैं, या फिर एक न्यू अकाउंट यहाँ पर बना सकते हैं। यहाँ पे देखो, क्रिएट न्यू अकाउंट का एक ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ पर आपको इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। गाइस, जब आप यहाँ पर क्रिएट न्यू अकाउंट पर क्लिक कर देंगे, आपसे अब आप ये पूछेगा कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर दर्ज कीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर एंटर कर देना है, या फिर गाइज अगर आप मोबाइल नंबर से आईडी नहीं बनाना चाहते हैं, ईमेल से आईडी बनाना चाहते हैं, तो यहाँ पे ईमेल एड्रेस से आईडी बना सकते हो। यहाँ पर सिंपली मैं अपने मोबाइल नंबर से आईडी बनाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर टाइप कर दूंगा। यहाँ पर अपने मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया है एंड यहाँ पर आपको गाइज नेक्स्ट के ऑप्शन पर दबा देना है। जब आप नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे, आपके सामने एक और न्यू इंटरफेस आएगा। आपको अपनी आईडी का पासवर्ड डालना है यहाँ पर, जो भी आप पासवर्ड रखना चाहते हैं। सबसे पहले गाइज आपको मैं बता दूं, आपका जो पासवर्ड है ना, बहुत ही स्पेशल होना चाहिए, नंबर होने चाहिए, वर्ड्स होने चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ कपिल डालकर जो आपका पासवर्ड है उसको मैं बनाकर दिखाता हूँ आपको। देखो यहाँ पर देखो, हमने जो पासवर्ड डाला है Kapil at the rate one two three, Kapil में के कैपिटल है, at the rate one two three. तो इसी टाइप से आप भी पासवर्ड डाल देते हैं। यहाँ पर मैं इस पासवर्ड को चेंज कर लेता हूँ, जो भी पासवर्ड मुझे रखना है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको हाइड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर मुझे वो पासवर्ड एंटर कर लेना है जो कि मैं अपने यहाँ से रखना चाहता हूँ। वो पासवर्ड मैंने एंटर कर लिया है। अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। मैंने यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया है। अब हमारा जो है न्यू पेज में सजेशन के लिए भेज देगा। अभी आपको हमको वेट करना है यहाँ पर थोड़ा सा, तो यहाँ तो थोड़ा सा मैं वेट कर लेता हूँ। यहाँ पर देखो, हमने एक बार एंटर कर दिया। अब यहाँ पे ये पूछ रहे हैं इन्फो को सेव करना चाहते हैं या नहीं, तो मैं इन्फो को सेव करना चाहता हूँ, मैंने क्लिक कर दिया है। अब हमको एक और न्यू पेज में ये भेज दिया है। यहाँ पर आपको आपको क्या डालना होगा वो चीज़ें मैं दिखाता हूँ। यहाँ पर अब आपको डालना है अपनी डेट ऑफ बर्थ। यहाँ पे आपको चूज़ करने का आ रहा है what's your date of birth. यहाँ पे हमें अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल देना है। यहाँ पे हमने अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है, तो मैं यहाँ पर चूज़ कर लेता हूँ अपने डेट ऑफ बर्थ। आपको यहाँ पर सही और क्लियर जानकारी देना है जब आप, आप एक न्यू आईडी बनाए, जब क्योंकि जब भी आपकी ये आईडी घूमेगी तो आपसे ये सारी चीज़ें पूछ लेगा कि आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। यहाँ पर मैंने 18 जून उन्नीस सौ अंठानवे कर लिया है एंड यहाँ पर हमने सेट पर क्लिक कर दिया है। अब हमारी जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर एंटर हो चुकी है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है।
अब आपने यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर दिया। अब आपसे ये पूछ रहा है आपका जो नाम है वो क्या है, तो मैं यहाँ पर अपना नाम टाइप कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आपको भी अपना नाम टाइप कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने कपिल पटेल कर दिया एंड यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जब आप यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे तो आपके सामने आईडी का यूज़र नेम आ जाएगा कि आप अपनी आईडी का नाम क्या रखना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं अपनी आईडी का नाम यही सेम रखना चाहता हूँ, तो यहाँ पर हमने चूज़ कर लिया है एंड यहाँ पर हमको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जब आप नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे अब आपसे ये पूछेगा कि आपका इंस्टाग्राम का टर्म एंड पॉलिसीज़ हैं उसको आप अलाउड कर रहे हैं या नहीं। आपको अलाउ पर क्लिक करना, I agree पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर हमने I agree पर यहाँ पर क्लिक कर दिया है। अब आपको थोड़ा सा वेट करने का, क्योंकि जब भी आप एक न्यू आईडी बनाते हैं सबसे पहले आपको यहीं पर जो है ना टाइम ज़्यादा लगता है। आईडी बनाने में कोई भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन इस पेज को क्लियर करने में थोड़ा सा एक या दो मिनट का टाइम लग जाता है। तो मैं आपसे मिलता हूं एक या दो मिनट के बाद जब ये प्रोसेस पूरी हो जाएगी। तो गाइस देखो हमारी जो फेसबुक प्रोफाइल है वो आगे बढ़ चुकी है। अब ये ऑप्शन दे रहा है ऐड अ प्रोफाइल पिक्चर का, तो यहाँ पर हमको एक पिक्चर अपलोड करनी पड़ेगी। तो मैं ऐड पिक्चर पर यहाँ पर क्लिक करता हूँ आपको, ठीक है। इसके बाद सेकंड ऑप्शन मिलेगा चूज़ फ्रॉम गैलरी करना है आपको और अलाउ ऑल पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर देखो आपको कोई भी फ़ोटो ले लेनी है, तो मैं यहाँ पर ये फ़ोटो ले लेता हूँ अपनी अपलोड करने के लिए। यहाँ पर जो हमने फ़ोटो अपलोड कर दिया है। इसके बाद गाइज ये ऑप्शन मांग रहा है also share this picture as a post. अगर आप इस पिक्चर को पोस्ट के जरिए शेयर करना चाहते हैं तो यहाँ पर इसको क्लिक कर दीजिए। मुझे नहीं करना तो मैं डन पर क्लिक कर देता हूँ। हमने जो डीपी लगाई है उसके बाद एक न्यू पेज पर फिर से दोबारा ये भेज देगा। ये हमारा वेलकम करने के लिए तैयार हो चुका है। Welcome to Instagram Kapil Patel. इसके बाद गाइज अगर आप कॉन्टैक्ट से अलाउ करना चाहते हैं या नहीं तो मैं इसको नेक्स्ट पर क्लिक करना है, अलाउ कर देना है। अब आपको यहाँ पे फेसबुक सजेशन में अपनी आईडी भेजनी है या नहीं, तो यहाँ पर मैं कंटिन्यू नहीं करता, स्किप कर देता हूँ। मैं इसको बाद में कर सकता हूँ। यहाँ पे देखो हमारी जो प्रोफाइल पिक्चर है इस टाइप से आ रही है। अगर आपको किसी से शेयर करना चाहते हैं शेयर प्रोफाइल कर दीजिए या फिर स्किप कर सकते हैं। मैंने स्किप कर दिया है। अब आपको यहाँ पर पाँच लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप पाँच लोगों को फॉलो करना चाहते हैं तो यहाँ पर इस पर क्लिक कर दीजिए, नहीं तो मैं मुझे किसी को फॉलो नहीं करना तो मैं इसको किसी कर दूंगा। एंड यहाँ पर हमें एक एरो मिल रहा है, इस एरो को आपको दबा देना है। अब आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन ऑन करना पड़ेगा, तो मैं नेक्स्ट पर क्लिक कर देता हूँ, अलाउ कर देता हूँ। एंड यहाँ पर हमें इसको नॉट नाउ करना है, ईमेल एड्रेस को वेरिफिकेशन नहीं करना चाहता मैं, तो यहाँ पर नॉट नाउ पर क्लिक कर देंगे। अभी देखो जो आपकी आईडी है वो बिल्कुल पूरी तरीके से रेडी हो चुकी है। यहाँ पे देखो हमारी जो मेन आईडी है यहाँ पे देखो सबसे पहले वही आ रही है। तो आप लोगों ने अगर हमें फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ फॉलो कर लीजिए।
ठीक है, यहाँ पर हम अपनी प्रोफाइल पे आते हैं। यहाँ पे देखो कुछ भी चीज़ें अभी एंटर नहीं है, हमने अपनी आईडी में कुछ भी नहीं डाला हुआ है। यहाँ पे देखो मैं सजेशन को ऑफ कर देता हूँ। यहाँ पे देखो हमारी जो आईडी है सिर्फ सिंपल तरीके से बन चुकी है। अब इसमें मैं बायो वगैरह ऐड करना चाहता हूँ तो ऐड प्रोफाइल पिक्चर पर क्लिक कर दूँगा, यहाँ पर नॉट नाउ करूँगा। अब इसमें बायो डालना है तो बायो में यहाँ पर लिख देंगे यूट्यूबर लिख देता हूँ मैं, यूट्यूबर, मैं एक यूट्यूबर हूँ तो यूट्यूब में क्लिक कर दूंगा, एरो पर क्लिक कर दूंगा। अभी जो हमारा बायो है वो भी ऐड हो चुका है। अगर आप अपनी जेंडर यहाँ पे डाल दीजिए, जेंडर डाल दीजिए, सारी चीज़ें डाल दीजिए यहाँ पर। अगर आप अपने किसी वीडियो को लिंक डालना चाहते हैं तो यहाँ पर एक्सटर्नल लिंक का एक ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन में क्लिक करके आप यहाँ पर लिंक भी डाल सकते हैं। मैं अभी कोई भी लिंक नहीं डालना चाहता हूँ। आप अपनी प्रोफाइल में म्यूज़िक लगाना चाहते हैं तो इस म्यूज़िक वाले ऑप्शन में क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर कोई भी म्यूज़िक आप चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैं म्यूज़िक चूज़ कर लेता हूँ कोई भी, और यहाँ पर इसको मैं क्लिक कर देता हूँ और एंड यहाँ पर एरो पर क्लिक कर देता हूँ। अब जो हमारा म्यूज़िक है वो भी ऐड हो चुका है। अब यहाँ पे इसको हम बैक करेंगे। यहाँ पे देखो अब हमारा जो हमने जो जो हमने डाला था, यूट्यूबर डाला था, सॉन्ग डाला था, वो चीज़ें आ चुकी हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इसी टाइप से गाइज आप भी एक न्यू Instagram ID बना सकते हो। इस वीडियो को देख के आपको तो पता चल ही गया होगा कि कैसे एक न्यू आईडी बनाते हैं।
आप जब भी एक न्यू Instagram ID बनाएं तो अपने दोस्तों के साथ उसके साथ शेयर करें, अपने दोस्तों को बताएं कि ये मेरा न्यू आईडी है, जिसकी जो आपकी आईडी है ना बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाएगी। इस पर आपको कंटिन्यू काम करना है। अगर फॉलोअर्स बढ़ाना चाहते हैं तो, तो आपको इस पर एक से दो पोस्ट डेली करना पड़ेगा, एक से तीन चार स्टोरी डेली अपलोड करना पड़ेगी। उसी तरीके से आप अपने इंस्टाग्राम में अच्छे खासा बूस्ट कर सकते हो, इंस्टाग्राम में फॉलोअर्स बढ़ा सकते हो।
अगर आपको गाइज ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो और चैनल बनाए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।